Hello everyone, good morning. Start करते हैं 22 जनवरी से लेकर 28 जनवरी तक के करंट अफेयर। जैसा कि आप सबको पता है कि हम हमारा जो कुछ करंट अफेयर की जो सीरीज थी वो पीछे छूट गई है, तो उसको हम फटाफट कवर कर रहे हैं। तो यहाँ पर हम डिस्कस करेंगे ट्वेंटी सेकेंड से लेकर ट्वेंटी एट्थ तक के जनवरी तक के करंट अफेयर को। और जैसा कि आप सबको पता है कि Telegram के लिंक पर इंग्लिश और हिंदी दोनों लैंग्वेजेस में जो हमारा कंटेंट है वो आपके लिए उपस्थित है, तो आप पढ़ सकते हैं, देख सकते हैं, नोट्स भी बना सकते हैं। तो आइए स्टार्ट। देखिए, जो हम सबसे पहली बात करेंगे बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ योजना के बारे में बात करेंगे, जिसको हमारे देश में लिंग अनुपात को बैलेंस करने के लिए चलाया गया था। कब चलाया गया था? तो इसको 22 जनवरी 2015 को चलाया गया था, जिसकी याद में हर साल 22 जनवरी को हम बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ इस स्कीम को याद करते हुए नई योजनाएँ बनाते हैं, नई पॉलिसीज बनाते हैं और उनको लागू करवाने की कोशिश करते हैं। और हमारे देश में ऐसी स्टेट जहाँ पर लिंग अनुपात कम है, यानी कि जो हमारे बच्चों की संख्या, स्पेशली जो महिला, जो बालिकाएँ हैं उनकी संख्या कम है, जो बालक है उनकी संख्या ज़्यादा है, तो इस चीज़ को बैलेंस करने के लिए हमारे देश का जो महिला और बाल विकास मंत्रालय है, स्वास्थ्य मंत्रालय है, ये मिलकर काम करता है। 2011 के अनुसार हमारे देश में जो लिंग अनुपात था, यानी जो कुछ सेक्स रेशियो था, वो कितना था? तो 1000 के पीछे 918 लड़कियों की संख्या थी, यानी 1000 लड़के हैं तो उनके पीछे 918 लड़कियों की संख्या है। तो इस, इस डिफरेंस को बैलेंस करने के लिए ही बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ योजना स्टार्ट करी गई थी 22 जनवरी 2015 को। नेक्स्ट जो हम बात करेंगे नेताजी सुभाष चंद्र बोस जी के बारे में बात करेंगे। उनकी जयंती मनाई जाती है 23 जनवरी को और इसको हम पराक्रम दिवस के रूप में मनाते हैं। अठारह सौ सत्तानवे में उड़ीसा के कटक डिस्ट्रिक्ट में इनका जन्म हुआ था और 23 जनवरी को हम इसीलिए उनकी याद में, उनकी जयंती को मनाने के लिए, उनके कामों को याद करने के लिए पराक्रम दिवस के रूप में मनाते हैं। सुभाष चंद्र बोस जी के बारे में बात करें तो इनको नेताजी की उपाधि दे दी गई थी और साथ में ही जो चितरंजन दास थे इनके पॉलिटिकल गुरु थे और इनके आध्यात्मिक गुरु कौन थे? तो स्वामी विवेकानंद जी इनके आध्यात्मिक गुरु रहे हैं। सुभाष चंद्र बोस जी ने आजाद हिंद फौज की स्थापना की करी, दिल्ली चलो का नारा लगाया, तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आजादी दूंगा, इसका भी नारा इनके द्वारा लगाया गया था। इन्होंने उस समय की जो IAS की परीक्षा थी वो पास करी थी, लेकिन जल्द ही इन्होंने क्या कर दिया था, इस्तीफा दे दिया था। साथ ही गांधी जी के साथ इनके वैचारिक मतभेद थे, जिसकी वजह से ये कांग्रेस के अध्यक्ष चुने जाने के बाद भी ये कांग्रेस से दूर चले जाते हैं और फॉरवर्ड ब्लॉक नामक एक अपनी कंपनी, एक अपनी अप, अपना जो दल है उसको स्टार्ट करते हैं। और स्पेशली जो पश्चिम बंगाल और उड़ीसा वाला एरिया है वहां पर वामपंथी जो विचारधारा है उसको समर्थित ये दल होता है। और आज़ाद हिंद फौज की स्थापना के बारे में मैं आपको बता दूं कि ये एक ऐसी फौज की स्थापना करी गई थी नेताजी सुभाष चंद्र बोस जी के द्वारा, जिसमें पचास हजार सैनिक तक की संख्या पहुंच गई थी।
ताइवान में एक विमान दुर्घटना के दौरान इनकी मृत्यु हो जाती है। और कब हो जाती है तो 1945 की ये घटना है। तो इन सब बातों को ध्यान में रखते हुए नेताजी सुभाष चंद्र बोस जी को हम याद करते हैं तेईस जनवरी को हर साल पराक्रम दिवस के रूप में। ओके, आइए नेक्स्ट बात कर लेते हैं राष्ट्रीय बालिका दिवस के बारे में, जिसको 24 जनवरी को मनाया जाता है। कब मनाया जाता है? 24 जनवरी को मनाया जाता है। और राष्ट्रीय बालिका दिवस के एक प्रमुख उपलब्धता के बारे में बात करूं तो 22 जनवरी को 2015 में स्टार्ट किया गया था बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ योजना, जरूर याद रख लेंगे इस बात को। राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय शिक्षा दिवस हर साल हम कब मनाते हैं? तो 24 जनवरी को मनाते हैं। कब मनाते हैं? 24 जनवरी को मनाते हैं। इस बार का विषय क्या था? तो स्थायी शांति के लिए सीखना। नेक्स्ट बात करेंगे राष्ट्रीय पर्यटन दिवस यानी कि नेशनल टूरिज्म डे 25 जनवरी को मनाया जाता है। और अंतर्राष्ट्रीय टूरिज्म डे कब मनाया जाता है? तो 27 सितंबर को मनाया जाता है। इस बात को जरूर ध्यान में रखेंगे। इस बार की थीम क्या है 2024 की? तो stable journey timeless memory. Okay, आइए नेक्स्ट बात कर लेते हैं राष्ट्रीय मतदाता दिवस या नेशनल वोटर्स डे 25 जनवरी को मनाया जाता है। इस बार हमने इसका चौदहवां संस्करण मनाया है। 2011 से हर साल भारत में हम नेशनल वोटर्स डे या राष्ट्रीय मतदाता दिवस मना रहे हैं। क्लियर? आइए नेक्स्ट बात करते हैं राष्ट्रीय मतदाता दिवस के बारे में ही। राष्ट्रीय निर्वाचन आयोग के बारे में यहाँ पर बात करेंगे। जो, जो निर्वाचन आयोग है इसकी स्थापना भारत में 25 जनवरी को हुई थी। 25 जनवरी 1950 को हुई थी, जब हमारा संविधान लागू हुआ था उसके जस्ट एक दिन पहले, है ना। और ये एक एक स्वायत्त संस्था के रूप में काम करती है और इसमें आपको तीन लोगों की टीम देखने को मिलेगी, जिसमें एक मुख्य चुनाव आयुक्त और दो, दो चुनाव आयुक्त होते हैं। क्लियर? आइए नेक्स्ट बात कर लेते हैं गणतंत्र दिवस 26 जनवरी को हमने मनाया। तो इस बार 26 जनवरी को जो गणतंत्र दिवस की परेड हुई है वो विजय चौक से स्टार्ट हुई है और कर्तव्य जो पथ है उस पर सारा जो भी जो भी कार्यक्रम है, झांकियां हैं, वो सारा हम देखते हैं। और इसके अलावा फ्रांस के राष्ट्रपति इमैनुअल मैक्रॉन इस बार के कौन थे, मुख्य अतिथि के रूप में आए थे और हमने इस बार सेवेंटी फिफ्थ नंबर का रिपब्लिक डे सेलिब्रेट करा है। क्लियर? आइए नेक्स्ट बात कर लेते हैं अंतर्राष्ट्रीय सीमा शुल्क दिवस के बारे में, जिसको हम 26 जनवरी को मना। तो विध्वंस के शिकार लोगों की स्मृति में संयुक्त राष्ट्र दिवस कब मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है 27 जनवरी को। जैसा कि हम सबको पता है कि जो नाजी मृत्यु शिविर था उसमें कितने ही लोगों की मृत्यु हुई थी, वो एक विध्वंसक नरसंहार था, उसकी याद में 27 जनवरी को ये दिन मनाया जाता है। नेक्स्ट बात करेंगे डेटा गोपनीयता दिवस यानी कि डेटा प्राइवेसी डे, जिसको 28 जनवरी को मनाया जाता है। इस बार का थीम रहा है अपने डेटा पर नियंत्रण रखें। नेक्स्ट बात कर लेंगे लाला लाजपत राय जी की जयंती के बारे में, जो हर साल 28 जनवरी को आती है। लाल बाल पाल, ये जरूर हमने ये जो तीनों का नाम है जरूर सुना होगा। तो इसी में एक व्यक्ति थे लाला लाजपत राय, हमारे देश के स्वतंत्रता सेनानी थे लाला लाजपत राय जी और स्वामी दयानंद के विचारधारा से बहुत ज्यादा प्रभावित थे और लाहौर लाहौर में जाकर इसीलिए इन्होंने आर्य समाज को ज्वाइन भी करा था और इनके द्वारा बहुत सारे काम किए गए और सबसे बड़ा जो इम्पोर्टेंट काम है इनके द्वारा जो किया गया था वो सर्वेंट्स ऑफ पीपल सोसाइटी की स्थापना करी गई थी। इसके अलावा इन्होंने इन ये जो है चरमपंथी नेताओं में शामिल थे, बाल गंगाधर तिलक के साथ में और जो बिपिन चंद्र पाल जी थे उसके उनके साथ में हम लाला लाजपत राय जी का नाम भी जानते हैं। नेक्स्ट बात करेंगे, अच्छा इनको इनको जो है पंजाब का शेर कहा जाता था। नेक्स्ट बात करेंगे प्रधानमंत्री के द्वारा अयोध्या में राम मंदिर का उद्घाटन किया गया, बहुत धूम मची थी। 22 जनवरी की ये घटना है, जैसा कि हम सबको पता है। 7000 लोग यहाँ पर आए थे, यानी कि जब ये प्रा, प्राण प्रतिष्ठा हुई थी भगवान राम के गर्भगृह में तो 7000 इसमें जो गणमान्य व्यक्ति थे वो शामिल हुए थे। और जो एक टाइम दिया गया था चौरासी चौरासी सेकंड का जो टाइम था जिसमें भगवान राम की प्रतिमा की प्राण प्रतिष्ठा करी गई थी वो बारह बजकर उनतीस मिनट से स्टार्ट होता है और बारह बजकर तीस मिनट और पैंतीस सेकंड तक चलता है। साथ ही अगर राम मंदिर के बारे में बात करूँ तो इक्यावन इंच की ये कृष्ण शिला से निर्मित मूर्ति है जो पाँच साल के रामलला की तस्वीर तस्वीर को दिखाती है। साथ ही इसके मूर्तिकार कौन थे तो कर्नाटक के प्रसिद्ध मूर्तिकार हैं अरुण योगीराज, उनके द्वारा इस मूर्ति को बनाया गया है। अगर इस मंदिर के बारे में बात करें तो इसकी लंबाई 380 फीट, चौड़ाई 225 फीट और 100 इसकी ऊंचाई 161 फीट हमें देखने को मिल जाएगी। 18 जनवरी से इसके जो अनुष्ठान थे वो स्टार्ट हो गए थे। इसके अलावा अगर हम जो राम जन्मभूमि है इसके इसके पूरे एरिया के बारे में बात करें तो 2.7 एकड़ भूमि में ये पूरी पूरा जो फैला हुआ मंदिर है। इसके साथ साथ में हमें ये बात पता होना चाहिए कि जो इस पूरे अयोध्या के राम मंदिर के वास्तुकार है उनका नाम क्या है, वो कहाँ से बिलोंग करते हैं। तो देखो अहमदाबाद में एक जो मंदिर वास्तुकार की एक जो पीढ़ी है उसके द्वारा ही इसको बनाया गया है। वास्तुकार के नाम के बारे में बात करें तो चंद्रकांत सोमपुरा और साथ ही इनके बेटे के द्वारा बनाया गया ये ये पूरा राम मंदिर का जो ये बृहद स्वरूप है वो तैयार किया गया है। नेक्स्ट जो हम बात करेंगे अयोध्या में राम मंदिर का जो वास्तुशिल्प है उसके बारे में बात करें तो उसमें आपको मकराना संगमरमर देखने को मिल जाएगा। इसके अलावा तीन मंजिला इस मंदिर का निर्माण किया गया है और सूर्य तिलक तैयार किया गया है हमारे देश के जो खगोल भौतिक संस्थान है उनके वैज्ञानिकों के द्वारा। रामनवमी पर ऑटोमेटिकली सूर्य की रोशनी से सूर्य तिलक ये लगेगा भगवान राम को। आइए नेक्स्ट बात कर लेते हैं जो नौवां नैम शिखर सम्मेलन था, यानी कि जो गुटनिरपेक्ष देश हैं उनका उन्नीसवां शिखर सम्मेलन कहाँ पर हुआ है? तो युगांडा के कंपाला में हुआ है। कहाँ पर? युगांडा के कंपाला में हुआ है। ये किस नंबर का है? इसका संस्करण जरूर याद रख लेंगे, 19वें नंबर का है, 2024 का है ये। साथ में ही कहाँ पर हुआ है? तो युगांडा के कंपाला में है। गुट निरपेक्ष देशों का ये एक संगठन है जिसका सम्मेलन हुआ है। नेक्स्ट चर्चा करेंगे, भारतीय सेना ने आतंकवादियों के खात्मे के लिए ऑपरेशन सर्वशक्ति शुरू किया है। जैसा कि जम्मू कश्मीर की स्थिति को ध्यान में रखते हुए हम कई दिनों से देख रहे हैं कि जम्मू कश्मीर में जो आतंकवादी गतिविधियां बढ़ती जा रही हैं, इसकी रोकथाम के लिए वहां की सेना के द्वारा और वहां की पुलिस के द्वारा ऑपरेशन सर्वशक्ति शुरू किया गया है। जरूर याद रख लेंगे। इसमें आप देखेंगे तो सीआरपीएफ, जम्मू कश्मीर पुलिस और स्पेशल ऑपरेशन ग्रुप और साथ में जो खुफिया एजेंसियां हैं वो भी शामिल करी गई हैं। स्पेशली जो पीर पंजाल पर्वत श्रेणी है उसके आसपास के एरिया के लिए ऑपरेशन सर्वशक्ति चलाया गया है। नेक्स्ट चर्चा करेंगे बीसीसीआई पुरस्कार 2023 के बारे में, जिसको दिया गया शुभमन गिल और रवि शास्त्री को। ओके, नेक्स्ट बात कर लेंगे, पीएम मोदी ने एक करोड़ परिवारों के लिए प्रधानमंत्री सूर्योदय योजना लॉन्च करी है। इस योजना के बारे में बात कर लेते हैं, थोड़ा समझ लेते हैं। देखो, प्रधानमंत्री सूर्योदय योजना यानी कि ऐसे व्यक्तियों को, ऐसे परिवारों को लिया गया है जिनकी वार्षिक आय दो लाख रुपए से क्या हो, कम हो, है ना, दो लाख रुपए हो या उससे कम हो। अब इनको क्या किया जाएगा, इनको, इनका जो छत है उस पर सौर पैनल लगाया जाएगा और इसमें पूरी तरीके से मदद कौन करेगी, तो सरकार करेगी। और इसमें एक करोड़ परिवारों के लिए ये स्कीम लेकर आई गई है। क्लियर। अब इससे क्या होगा, इससे जो, जो हमारा मध्यम वर्ग है, गरीब वर्ग है, उसको बिजली का बिल कम देना पड़ेगा और हमारे देश में ऊर्जा की जो खपत है वो भी क्या होगी, फुलफिल होने। 16 साल की बातचीत के बाद स्विट्जरलैंड भारत मुक्त व्यापार समझौता संपन्न हो गया है। यानी कि भारत और स्विट्जरलैंड के बीच में जो ओपन ट्रेड है उसको बढ़ावा देने के लिए काम करना स्टार्ट कर दिया गया है। पहलवान रवि कुमार दहिया के बारे में बात करेंगे, जिनको फ्रांस के ग्रांड प्रिक्स में कांस्य पदक मिला है। कहाँ मिला है? फ्रांस के ग्रांड प्रिक्स में कांस्य पदक या ब्रॉन्ज मेडल मिला है रवि कुमार दहिया को, जो हमारे देश के पहलवान हैं। केंद्र सरकार ने बहुभाषी शिक्षा को बढ़ाने के लिए, यानी कि जो राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 आई है उसके तहत हमारे देश में जो भी, हमारे देश में जो रीजनल लैंग्वेजेस हैं उसमें शिक्षा देने के लिए एक ऐप लॉन्च किया गया है और उसका नाम क्या है, तो उसका नाम है अनुवादिनी ऐप। क्लियर। नेक्स्ट बात कर लेते हैं गृह मंत्री अमित शाह के बारे में, जिन्होंने दिल्ली में असम के ब्रेवहार्ट लाचित बरफुकन पुस्तक का अनावरण किया। लाचित क्या था? लाचित एक युद्ध था जो लड़ा गया था, एक हाँ एक युद्ध था, एक लड़ाई थी जो लड़ी गई थी और इसकी जीत के बाद ही जो आसाम है वो पूरी तरीके से भारत में शामिल हुआ था। तो आसाम के ब्रेवहार्ट लाचित बोरफुकन पुस्तक का अनावरण किया गया है गृह मंत्री अमित शाह जी के द्वारा। ओके, अच्छा नेक्स्ट बात करेंगे भारत किर्गिस्तान संयुक्त विशेष बल अभ्यास खंजर के बारे में, जिसको हिमाचल प्रदेश में स्टार्ट कर दिया गया है और ये इसका ग्यारहवां संस्करण है। 22 जनवरी को स्टार्ट कर दिया गया है, 3 फरवरी तक ये चलने वाला है।
भारत किर्गिस्तान संयुक्त विशेष बल अभ्यास खंजर। ओके, आइए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। केप वर्ड को मलेरिया युक्त मुक्त देश घोषित किया गया है, यानी मलेरिया मुक्त देश घोषित किया गया है डब्ल्यू एच ओ यानी वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा हाल ही में किसे, उस देश का नाम यहाँ पर पूछा जा रहा है तो केप वर्ड को। और अभी तक डब्ल्यू एच ओ के द्वारा तिरालीस देशों को मलेरिया मुक्त घोषित कर दिया गया है। नेक्स्ट चर्चा करेंगे कच्छ की देसी खारेक को भौगोलिक संकेत टैग मिला है, यानी कच्छ की जो देसी खारेक एक तरीके की खजूर है उसको जीआई टैग दिया गया है, इसको याद रख लेंगे। रायजा ढिल्लो, गुरजोत खांगुरा को स्किट मिश्रित टीम में कांस्य पदक मिला है, यानी कि जो एशियाई शॉटगन चैंपियनशिप 2024 हुई है उसके तहत अगर मैं बात करूं तो गुरजोत खांगुरा और रायजा ढिल्लो को मिश्रित टीम में कांस्य पदक दिया गया है। क्लियर? आइए नेक्स्ट चर्चा कर लेते हैं डॉक्टर रितु और नवीन के बारे में। डॉक्टर रितु क्या है? एक वैज्ञानिक है, उत्तर प्रदेश से बिलोंग करती हैं। नवीन कौन है? एक उद्योगपति हैं जो उत्तर प्रदेश से बिलोंग करते हैं। इनको योगी आदित्यनाथ जी के द्वारा ये बोला गया कि उत्तर प्रदेश का यूपी गौरव सम्मान इनको दिया जाएगा। क्या दिया जाएगा? यूपी गौरव सम्मान। अयोध्या में मस्जिद मोहम्मद बिन अब्दुल्ला का निर्माण किया जाएगा। मई से इसका काम स्टार्ट कर दिया जाएगा और पैगंबर मोहम्मद की याद में पैगंबर मोहम्मद को, को सम्मानित करते हुए इस मस्जिद का निर्माण किया जाएगा, जिसका नाम है मस्जिद मोहम्मद बिन अब्दुल्ला। क्लियर? आइए नेक्स्ट बात करते हैं। हांगकांग को पछाड़ भारत दुनिया का चौथा सबसे बड़ा शेयर मार्केट बना है, यानी कि भारत दुनिया का चौथा सबसे बड़ा शेयर मार्केट बन गया है। नंबर फर्स्ट पे कौन है? तो नंबर फर्स्ट पे अमेरिका है, नंबर सेकंड पे कौन है? तो चाइना है, और नंबर थर्ड पे कौन है? तो जापान है। और अब हांगकांग को पछाड़कर भारत दुनिया का चौथा सबसे बड़ा शेयर मार्केट बन गया है, है ना। आइए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। तिरसठवीं सेंट्रल जियोलॉजिकल प्रोग्रामिंग बोर्ड का बैठक कहाँ पर हुआ है? तो भोपाल में इसका आयोजन किया गया है। और तिरालीस की उम्र में पहली बार रोहन बोपन्ना नंबर वन खिलाड़ी बने, यानी कि रोहन बोपन्ना पहली बार बैडमिंटन के क्षेत्र में तिरालीस साल की उम्र में भारत के नंबर वन खिलाड़ी बनकर उभर कर सामने आए हैं। इन्होंने ऑस्ट्रेलियाई ओपन में पहली बार पुरुष युगल स्पर्धा में सेमीफाइनल में ये पहुंच पाए हैं। क्लियर? आइए नेक्स्ट चर्चा कर लेते हैं। रवि शास्त्री और फारूक इंजीनियर को colonel C K Naidu life time achievement पुरस्कार मिला है। हैदराबाद में नमन पुरस्कार समारोह के दौरान रवि शास्त्री और फारूक इंजीनियर को colonel C K Naidu life time achievement पुरस्कार दिया गया है। न्यायमूर्ति प्रसन्ना बी वराले के बारे में बात करेंगे, जिनको सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीश के रूप में नियुक्ति करी गई है। जरूर याद रख लेंगे, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, क्योंकि एग्जाम में आने की संभावना इस तरीके के क्वेश्चन की हंड्रेड परसेंट होती है। तो सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीश के रूप में किसकी नियुक्ति करी गई है? तो न्यायमूर्ति प्रसन्ना बी वराले की। ओके, भारत, फ्रांस और संयुक्त अरब अमीरात ने अरब सागर के ऊपर डेजर्ट नाइट नाम का एक हवाई अभ्यास स्टार्ट किया। जरूर याद रख लेंगे, डेजर्ट नाइट अभ्यास कहाँ पर हुआ है? तो अरब सागर पर हुआ है। किसके द्वारा हुआ है? तो भारत, फ्रांस और संयुक्त अरब अमीरात यानी यूएई के द्वारा किया गया है। नेक्स्ट चर्चा करेंगे, मान सिंह ने एशियाई मैराथन चैंपियनशिप 2024 में गोल्ड मेडल जीता है। यानी गोल्ड मेडल 2024 किसने जीता है एशियाई मैराथन चैंपियनशिप में? तो ये जीता गया है मान सिंह जी के द्वारा। किसके द्वारा? तो मान सिंह जी के द्वारा। नेक्स्ट चर्चा कर लेते हैं। ओके, इस सेशन में इतना ही। आई होप कि सारे क्वेश्चन आपने बहुत अच्छे से समझ लिए होंगे। तो कल फिर मिलेंगे। जो, जो भी हमारा छूटा हुआ कंटेंट था पिछले दिनों का जो भी था वो सब कुछ कवर करने की पूरी कोशिश करी गई है। तो प्लीज़ मेरे साथ बने रहिए, चैनल पर लाइक करते रहिए, शेयर करते रहिए, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचाइए जिनको इस तरीके के कंटेंट की ज़रूरत है। टेक केयर, बाय बाय। खूब खुश रहना है, मेहनत करते रहना है, जीवन में आगे बढ़ते रहना है और जो आपके साथ रहे, भरोसा करे, उसके साथ हमेशा बने रहना है। Take care, bye bye.